में सुदीप सर ने 110 के टारगेट के लिए इस पर आपको खरीदारी की राय दी थी। तो चलिए एनसीसी पर रखेंगे नजर, नजर रखेंगे बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स पर भी, एक और कंपनी जिसके आने वाले हैं नतीजे आज। कैसी हैं बाजार की उम्मीदें, जानते हैं कुशल के साथ। कुशल बताइए।
नंबर्स बेहतर साइड पर ही रहेंगे दीपांशु। सबसे पहले आप देखिए बीएल पर आय करीबन साढ़े तियालीस परसेंट बढ़कर लगभग तैंतीस सौ करोड़ पर रह सकती है, क्योंकि जिस तरह से ये यहाँ पर कंपनी जो है एग्जीक्यूट एग्जीक्यूशन करते हुए आ रही है उससे काफ़ी फायदा होता हुआ दिखेगा। साथ ही डिफेंस ऑर्डर्स के जो एग्जीक्यूशन आ रहे हैं उससे तो सहारा मिलेगा ही, और जो नॉन डिफेंस कारोबार है वहां पर भी कंपनी के बड़े प्लान्स हैं, तो इनकी कमेंट्री में ये जानना भी काफ़ी अहम होगा कि कंपनी वहां पर किस तरह की प्रोग्रेस कर रही है और क्या सोच है कंपनी की आगे चलकर वहां से रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। साथ ही कंपनी की जो मार्जिन्स हैं, जो आप देख रहे हैं कि सभी कंपनियों के मार्जिन्स पर इंपैक्ट आ रहा है, इस बारी बीएल पर हम अनुमान कर रहे हैं कि यहाँ पर मार्जिन्स की बढ़ोतरी होगी। सरप्राइजिंगली 19.2 परसेंट के मुकाबले 21.9 परसेंट की मार्जिन्स की एक्सपेक्टेशंस हमारी है और इसका इंपैक्ट आपको कंपनी के मुनाफे पर आता हुआ दिख सकता है। पिचासी परसेंट की ग्रोथ के साथ चार सौ पिचासी करोड़ पर कंपनी अपना मुनाफा भी दर्ज कर सकती है। कंपनी की कुल ऑर्डर बुक सालाना आधार पर पचपन हजार करोड़ पर लगभग फ्लैट रहने का अनुमान है, पर यह देखना होगा कि नए ऑर्डर्स कंपनी को इस तिमाही में कितने मिलते हुए दिखे, दिखते हैं पिछले साल के मुकाबले, क्योंकि पिछले साल जो है हायर बेस था, उसके बावजूद भी अब मार्जिन जो है बेहतर साइड पर एक्सपेक्टेड है, पर नए ऑर्डर्स हायर बेस के चलते करीबन 18 परसेंट गिरकर 4000 करोड़ की हमारी उम्मीद लगाकर हम चल रहे हैं। बट डेफिनेटली ये देखना होगा कि कंपनी की आगे चलकर क्या ऑर्डर बुक आउटलुक है और ड्रोन पॉलिसी का जो इम्पैक्ट है वो किस तरह से कंपनी पर पड़ता हुआ नजर आता है।
बिल्कुल, तो इस पर रखनी है नजर और बजट के लिहाज से भी यहाँ पर रखनी है नजर, बट ऑफ कोर्स आज अर्निंग्स काफी इंपॉर्टेंट रहेंगी बीईएल की। आ, किरण जी, बीईएल इस पर राय दें, मूव आती है पर वापस ये 210 के लेवल्स पर ही वापस आ जाता है। ये 200 210 काफी समय से कंसोलिडेट कर रहा है सर, कोई राय इसकी चार्ट पर?
बिल्कुल ब्रॉड रेंज जो दीप आप कह रहे हैं तो वो ए one ninety five two hundred twenty का है। शॉर्ट टर्म रेंज जो आप बोल रहे थे 200 210 का है। पर मेरा मानना है कि जो बड़ी मूव आएगी वो 195 के नीचे आएगी या 220 के ऊपर आएगी, तो तब तक के लिए थोड़ा सा पेशेंस से रखना पड़ेगा। जब तक बड़ा ब्रेकआउट नहीं आता तब तक ट्रेड करने में आ, मतलब नहीं है। पर अगर अगर आपके पास लॉन्ग टर्म के हिसाब से कोई पोजीशंस है तो बिल्कुल होल्ड करने की सलाह है। चार्ट पैटर्न काफी स्ट्रांग है, आपका स्टॉप लॉस रहेगा लगभग 190 का।
190 के स्टॉप लॉस के साथ आप करें खरीदारी बीएल में। सारे के सारे डिफेंस स्टॉक्स बेहद मजबूत, बीएमएल हो, बीएल हो।